देखिए, ऑनलाइन पासपोर्ट बनाने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा passport India dot G O V dot in. यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले क्लिक करना है न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक करना है ऊपर। इसके बाद देखिए इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप नीचे आएंगे इसको, तो सबसे ऊपर लिखा हुआ है register to apply at CPB Delhi और पासपोर्ट ऑफिस, ठीक है। अगर आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर हैं या गवर्नमेंट आपकी नौकरी है और आप बाहर जाना चाहते हैं, उस केस में अगर आपको पासपोर्ट बनवाना है तो आपको यहाँ पर सीपीबी दिल्ली करना होगा, ठीक है। अगर आप नॉर्मल हैं, मतलब कि प्राइवेट जॉब है या आप अपना बिजनेस है, नॉर्मल हो, तो उसके लिए आपको पासपोर्ट ऑफिस पर क्लिक करना होगा, ठीक है। इसके बाद पासपोर्ट ऑफिस यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको वही ऑफिस सेलेक्ट करना है जहाँ पर जाकर आप अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा सको, ठीक है। तो मैं दिल्ली कर लेता हूँ क्योंकि मैं दिल्ली के आसपास ही हूँ। अगर आपके शहर में या आपके शहर के आसपास कोई यहाँ पर सेंटर पड़ रहा है या ऑफिस पड़ रहा है तो उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मैं दिल्ली कर रहा हूँ। यहाँ पर जो भी ऑफिस करोगे वहीं पर आपको जाना होगा डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने के लिए। इसके बाद गिवन नेम में आपका फर्स्ट नेम और मिडल नेम आ जाएगा। इसके बाद सर नेम यहाँ पर आएगा। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ डाल देना। इसके बाद ईमेल आईडी डाल देना। दोस्तों यहाँ पर आपको वही ईमेल आईडी डालनी है जो एक्टिव हो, जो चालू हो। ऐसा ना हो कि ईमेल आईडी बंद पड़ी है और आपने यहाँ पर डाल दी, क्योंकि जो भी ईमेल आईडी आप यहाँ पर डालोगे उस पर एक लिंक जाएगा और उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे तभी आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट होगा, ठीक है। तो ईमेल आईडी वही डालनी है जो चल रही हो, एक्टिव हो, ठीक है। इसके बाद नीचे लिखा हुआ है कि क्या आप अपनी ईमेल आईडी को ही लॉगिन आईडी बनाना चाहते हो, तो अगर आप चाहते हो तो यस कर देना। अगर आप ईमेल आईडी के अलावा कोई दूसरी लॉगिन आईडी बनाना चाहते हो तो यहाँ पर नो करके उस लॉगिन आईडी को यहाँ पर डाल देना, ठीक है। दोस्तों लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो आपको बनेगा नीचे यहाँ पर, उसी के ज़रिए आप लॉगिन कर पाओगे और पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप ईमेल आईडी डाल देना और लॉगिन आईडी भी आप भर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। इसके बाद पासवर्ड में आपको एक पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड आप जो भी डालोगे यहाँ पर उसको कहीं पर लिख के रख लो और साथ में लॉगिन आईडी को भी लिख के रख लो, क्योंकि इसी के ज़रिए आगे लॉगिन होगा, ठीक है। ऐसा ना हो कि आपने पासवर्ड डाला और भूल गए तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो पासवर्ड आप यहाँ बना लीजिए कुछ भी अपने हिसाब से, और कंफर्म पासवर्ड में एक बार फिर से अपना पासवर्ड डाल देना।
इसके बाद हिंट क्वेश्चन आपको सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैं डाल लेता हूँ बर्थ सिटी। हिंट क्वेश्चन से ये फ़ायदा रहेगा कि अगर बाई चांस आप अपना पासवर्ड भूल जाते हो तो इसी हिंट क्वेश्चन और हिंट आंसर से आप अपना पासवर्ड दोबारा से क्रिएट कर पाओगे, ठीक है। तो बर्थ सिटी डाल देता हूँ और यहाँ पर मेरी जो बर्थ सिटी है वो है फरीदाबाद, तो यहाँ पर मैं फरीदाबाद डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको डालना है कैप्चा, कैप्चा डाल लेते हैं, चलिए कैप्चा डालना है यहाँ पर आपको, और उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए इस तरीके का मैसेज यहाँ पर शो करेगा, रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन, और यहाँ लिखा हुआ है कि आपकी जो ईमेल आईडी है उस पर एक लिंक गया है, और जब आप लिंक पर क्लिक करोगे तो वो आपका जो रजिस्ट्रेशन है ये एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। और जो ये लिंक है वो सत्रह एक दो हज़ार बाईस यानी कि सात दिन तक वैलिड है। आज दस तारीख है, सात दिन तक ये वैलिड है, ठीक है। तो अब हम अपनी ईमेल आईडी खोल लेते हैं।
तरीके का मेल आपके पास आएगा रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन को लेकर पासपोर्ट की तरफ से, और यहाँ पर आप इसको नीचे करोगे तो यहाँ पर देखिए एक लिंक होगा, लिखा होगा please click here the link below to activate your account. तो आपको इसी लिंक को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने देखिए इस तरीके का पेज आएगा और यहाँ पर आपको अपनी यूज़र आईडी डालनी होगी और सबमिट करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो एक्टिव हो जाएगा और उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ।
इसके बाद दोस्तों आपको वापस से होम पर क्लिक करना है और इस बार हम करेंगे, इसको यहाँ पर क्रॉस कर लेते हैं। इसके बाद हमें दोस्तों लॉगिन करना होगा क्योंकि हमारा जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम क्लिक करेंगे एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी लॉगिन आईडी डाल देनी है। इसके बाद कंटिन्यू करना है। इसके बाद दोस्तों, इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड और कैप्चा डालना होगा और लॉगिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा लॉगिन हो चुका है और इस बार हमारा जो नाम है, हमारा जो यूज़र आईडी है वो यहाँ पर ऊपर आ रही होगी। आप एक बार इसको मैच कर लेना, ठीक है। अब दोस्तों हमें अपना पासपोर्ट का फॉर्म भरना होगा। फॉर्म भरने के लिए हमें यहाँ पर क्लिक करना है अप्लाई फॉर फ्रेश पासपोर्ट लिखा हुआ देखिए दूसरे नंबर पर अप्लाई फॉर फ्रेश पासपोर्ट, इस पर क्लिक करना है।
इसके बाद देखिए इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पर दो तरीके हैं पासपोर्ट का फॉर्म भरने के। एक तरीका यह है कि आप click here to fill the application form online, यानी कि ऑनलाइन आप डायरेक्टली फॉर्म भर सकते हो। और जो दूसरा तरीका है उसमें आप क्या कर सकते हो, आप इनका जो फॉर्म है उसे डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आपको उसको भरना होगा, कंप्यूटर के अंदर ही भरना है, ठीक है। भरने के बाद उसे अपलोड करना होगा, ठीक है। तो दोनों तरीके हैं, चाहो तो डायरेक्टली ऑनलाइन भर दो, चाहो तो फॉर्म को डाउनलोड करके फिर उसको भर के और फिर उसको अपलोड कर दो, ठीक है। दोनों तरीके से आप कर सकते हो। मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप डायरेक्टली ऑनलाइन कैसे भरोगे, तो उसके लिए मैं यहाँ पर करूँगा click here fill the application form online, ऊपर वाले पे एक नंबर पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आना है। अब आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, इसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको बताना होगा कि आप जो पासपोर्ट बनवाने जा रहे हो वो किस टाइप का बनवा रहे हो। एक है फ्रेश पासपोर्ट, एक है री इशू। अगर आप बिल्कुल नया पासपोर्ट बनवा रहे हो तो यहाँ पर क्लिक करोगे, अगर आप री इशू करवा रहे हो तो यहाँ पर क्लिक करोगे। मैं आपको बताने वाला हूँ कि फ्रेश पासपोर्ट किस तरीके से बनाना है, नया पासपोर्ट। तो मैं फ्रेश पासपोर्ट पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद टाइप ऑफ एप्लीकेशन में आपको नॉर्मल और तत्काल दो तरह के यहाँ पर एप्लीकेशन होती हैं। अगर नॉर्मल करते हो तो यहाँ पर आपके पंद्रह सौ रुपये लगेंगे, ठीक है। जो फीस लगेगी पासपोर्ट की वो पंद्रह सौ रुपये लगेगी। अगर आप तत्काल करते हो तो तत्काल की फ़ीस है तीन हज़ार रुपये, ठीक है। पंद्रह सौ रुपये आपको अभी देने पड़ेंगे, मतलब ऑनलाइन, और पंद्रह सौ रुपये देने पड़ेंगे आपको जब आप पासपोर्ट ऑफिस में अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने जाओगे तो, ठीक है। दोनों की फ़ीस अलग है, नॉर्मल की है पंद्रह सौ, तत्काल की है तीन हज़ार रुपये। तो आप अपने हिसाब से देख लेना कि अगर आपको जल्दी है, आपको बहुत जल्द में अपना पासपोर्ट चाहिए तो तत्काल कर लेना। अगर कोई जल्दीबाजी नहीं है और पंद्रह बीस दिन का टाइम है आपके पास तो नॉर्मल कर लेना, ठीक है दोस्तों। इस पर क्लिक करेंगे नॉर्मल पे, मैं नॉर्मल ही बताने वाला हूँ आपको। इसके बाद टाइप ऑफ पासपोर्ट बुकलेट में दो तरह के पासपोर्ट बनते हैं, एक छत्तीस पेज का है, एक साठ पेज का है, ठीक है। तो अगर आपका काम ऐसा है कि आपको बार-बार बाहर जाना पड़ेगा तो साठ पेज पर आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आप कभी-कभार जाएंगे तो छत्तीस पेज पर ही क्लिक करके इसको छोड़ दीजिए, ठीक है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
अब दोस्तों हमें यहाँ पर अपनी डिटेल डालनी होगी एप्लीकेंट की, यानी कि जिसका पासपोर्ट बनने जा रहा है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर भरनी होगी। सबसे पहले गिवन नेम में आएगा उसका फर्स्ट नेम और मिडल नेम, सरनेम यहाँ पर डाल देना। इसके बाद जेंडर, इसके बाद यहाँ पर बोल रहे हैं कि क्या आपको किसी और नाम से भी जाना जाता है, तो यस या नो अपने हिसाब से कर लेना। अगर जानते हैं तो यस, अगर नहीं जानते तो नो। और क्या आपने कभी अपना नाम बदलवाया है, चेंज करवाया है, तो यस या नो अपने हिसाब से कर लेना। अगर नहीं करवाया नो कर लेना। डेट ऑफ बर्थ में आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। दोस्तों यहाँ पर जो भी आप डिटेल भरोगे वो अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड को देखकर ही भरना, ठीक है, क्योंकि जब आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने जाओगे तो आपके आधार कार्ड को, पैन कार्ड को, आप दसवीं की मार्कशीट को, सबको देखा जाएगा, ठीक है। तो कोई भी डिटेल आप गलत ना भरें, उनको देखकर ही भरें, जल्दीबाजी बिल्कुल ना करें। इसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ में आएगा कि आपका प्लेस ऑफ बर्थ इंडिया है, है या नहीं है। अगर आप इंडिया में ही जन्मे हो तो यस कर देना, अगर आप बाहर से आए हो तो नो कर देना। इसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ में आपको डालनी है अपनी सिटी। इसके बाद स्टेट यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा अपना स्टेट। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद मैरिटल स्टेटस डालना है कि आप मैरिड हो या सिंगल हो, ठीक है, सेपरेटेड है, डिवोर्स हो, जो भी है, तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कर लेना, ठीक है दोस्तों। इसके बाद सिटीजनशिप ऑफ इंडिया में आपको यहाँ पर बर्थ डालना है अगर आपका जन्म यहीं का है तो, ठीक है। अगर बाहर से आए हो तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन या फिर ये कर लेना। पैन में आपको डालना है अपना पैन नंबर, पर ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते तो मत डालना, कोई दिक्कत नहीं है। वोटर आईडी भी डाल सकते हो, पर ये भी ऑप्शनल है। एम्प्लॉयमेंट टाइप आपको डालना होगा कि आप किस तरह की जॉब करते हो, प्राइवेट जॉब है, गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है, या स्टूडेंट हो, जो भी आप हो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, ठीक है दोस्तों। अगर स्टूडेंट है स्टूडेंट कर लेना, अगर कुछ भी काम नहीं करते सिंपल हो तो होम मेकर कर लेना, ठीक है। बिजनेस है तो सेल्फ एम्प्लॉयड कर लेना। इसके बाद यहाँ पर बोल रहे हैं कि क्या आपके पेरेंट्स या आपकी जो वाइफ है या हस्बैंड जो भी है वो गवर्नमेंट नौकरी में है कि नहीं है। अगर है तो है यस, अगर नहीं है तो नो कर देना, ठीक है। किसी की गवर्नमेंट जॉब है तो यस कर देना, अगर नहीं है तो नो कर देना। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको डालनी है अपनी क्वालिफिकेशन। दोस्तों यहाँ पर भी आप अपनी क्वालिफिकेशन सही सेलेक्ट करें, जैसे अगर आप आठवीं पास हो तो सेवन्थ प्लास, सेवन्थ पास और लेस कर देना, ठीक है। अगर दसवीं पास हो तो दसवीं पास एंड अबो कर देना, ठीक है दोस्तों। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हो, बिल्कुल नहीं पढ़े लिखे, तो यहाँ पर आप सेवन्थ पास पे करना, सेवन्थ पास और लेस पे क्लिक करना, ठीक है। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हो, पाँचवीं पास हो, जो भी हो, या आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है पढ़ाई का, तो आप सेवन्थ पास और लेस पे क्लिक करोगे, ठीक है। बाकी आपके सामने ही है। इसके बाद यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर है is applicant eligible for non E C R category. देखिए नॉन ई सी आर कैटेगरी में वो लोग आते हैं जिनके पास नॉर्मली दसवीं की मार्कशीट होती है, थोड़े पढ़े लिखे टाइप के होते हैं, तो वो आते हैं नॉन ई सी आर कैटेगरी में, ठीक है। तो अगर आपके पास दसवीं की मार्कशीट है नॉर्मली, या आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे डॉक्यूमेंट आ जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट है तो आप येस करेंगे, अगर नहीं है तो आप नो करेंगे, ठीक है दोस्तों। सिंपली अगर दसवीं की मार्कशीट है, बता रहा हूँ मैं, तो आप यहाँ पर येस करना। अगर आपने आईटीआई भी की हुई है, देखिए लिखा हुआ है, अगर आपने आईटीआई भी की हुई है तो भी आप येस कर सकते हो। एक लिखा हुआ है एनसीवीटी एससीवीटी लिखा है ना, तो आईटीआई डिप्लोमा वगैरह किया है तो भी आप येस कर सकते हो। मतलब कि यहाँ पर ये होता है नॉर्मली कि बंदा पढ़ा लिखा है कि नहीं पढ़ा लिखा, ठीक है। तो यहाँ पर आप येस या नो अपने हिसाब से कर लेना। मैं यहाँ येस कर लेता हूँ क्योंकि जो मेरी एप्लीकेंट है वो ग्रेजुएट है, ठीक है। इसके बाद है विजिबल मार्क में आप अपने शरीर पर जो भी निशान है वो यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। जैसे कि मेरी जो लेफ्ट आई है उसके साइड में एक तिल है, मैंने ये डाल दिया mole on side of left eye, ठीक है। तो आप देख लेना शरीर में जो भी निशान हो डाल देना, ये डालना ज़रूरी होता है। इसके बाद नीचे आपको डालना है अपना आधार कार्ड का नंबर, पर ये भी ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसे छोड़ सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मैं इसे छोड़ देता हूँ यहाँ पर। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको एग्री पर यहाँ पर यस पर कंसेंट देना है और सेव माई डिटेल्स पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर ऊपर लिखा गया है your application form has been saved successfully. तो ये हर बार लिखाना चाहिए, जब भी आप सेव करोगे तो ये हर बार लिखाना चाहिए, आप नोट कर लेना। और यहाँ पर देखिए आपका जो एप्लीकेशन है उसका एक रेफरेंस नंबर भी आ गया है, तो इसको भी आप नोट करके कहीं रख लो। इससे फ़ायदा ये होगा कि बाई चांस अगर कंप्यूटर हैंग हो जाता है या साइट हैंग हो जाती है जिस वजह से आप फॉर्म नहीं भर पाते, तो इस रेफरेंस नंबर के थ्रू आप डायरेक्टली जहाँ से आपने फॉर्म छोड़ा था वहाँ से भर पाओगे, ठीक है। तो रेफरेंस नंबर को नोट कर लो और साथ ही साथ ये जो आपकी एप्लीकेशन है वो भी सेव होनी चाहिए। ये दोनों चीज़ आपको देखनी ही देखनी है, ठीक है। अब हम वापस से नीचे आते हैं और यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी फैमिली डिटेल्स डालनी है, जैसे कि आपके फादर का फर्स्ट नेम मिडल नेम यहाँ पर डाल देना, मदर का फर्स्ट नेम मिडल नेम यहाँ पर डाल देना, और अगर कोई गार्जियन है यानी कि अगर छोटे हो अठारह साल से कम हो तो उसका नाम यहाँ पर डाल देना, जो भी आपका गार्जियन है, ठीक है। इसके बाद अगर आप शादीशुदा हो तो हस्बैंड का या फिर वाइफ का फर्स्ट नेम लास्ट नेम आपको यहाँ पर डालना होगा, ठीक है। इसके बाद सेव और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको डालना होगा अपना प्रेजेंट एड्रेस जहाँ पर आप रहते हो अभी, क्योंकि जो आपका वेरिफिकेशन होगा, जो पुलिस वेरिफिकेशन होता है वो आपके इसी एड्रेस के थ्रू होगा जहाँ पर आप अभी रहते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको डालना है कि आपको जो प्रेजेंट एड्रेस है वो इंडिया के अंदर है कि बाहर है, तो इंडिया के अंदर ही है तो नो कर देना। इसके बाद यहाँ पर डाल देना है आपको वो एड्रेस पूरा कम्प्लीटली जहाँ पर आप रहते हो। इसके बाद विलेज कौन सा है, स्टेट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पुलिस स्टेशन कौन सा पड़ता है, तो ये सब आपको यहाँ पर डालना होगा। इससे ही आपका जो वेरिफिकेशन है वो होगा और पुलिस वगैरह आती है वेरीफाई करने के लिए वो यहीं पर आएगी। इसके बाद यहाँ पर डालना है आपको पिन कोड, अपना पिन कोड डाल देते हैं। इसके बाद मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी और परमानेंट एड्रेस अवेलेबल है कि नहीं है। तो अगर आपका करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस एक ही है तो यहाँ पर आप येस करेंगे, ठीक है। मेरे केस में एक ही है तो मैं येस कर लेता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दोबारा से पूछ रहा है कि आपका सेम है तो येस कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको सेव करना है पहले और नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डालनी होगी अपनी इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल, जैसे कि अगर कोई इमरजेंसी होती है तो किसको कांटेक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर आप अपने घर में से किसी का नाम एड्रेस डाल सकते हो या फिर अपने पड़ोसी का नाम एड्रेस भी डाल सकते हो जो आपके घर के आसपास ही हो, ठीक है दोस्तों। उसका नाम एड्रेस यहाँ पर डाल देना, मोबाइल नंबर में उसका मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना और अगर ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी भी डाल सकते हो, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आपको सेव करना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको डालना है कि आपके पास कोई आइडेंटिटी सर्टिफिकेट या फिर पासपोर्ट की डिटेल है, जैसे कि अगर आप किसी माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हो, माइनर कम्युनिटी से आते हो, जैसे कि आप कहीं पहाड़ वगैरह में रहते हो, या जो ये होते हैं ताई ताइवान, या जो ऐसे इलाके होते हैं जिनकी अभी कोई पहचान नहीं हुई है, उस जगह से आते हो, ठीक है, मतलब कोई पिछड़ी जनजाति टाइप से आते हो तो यस कर देना, उसका सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर डालना होगा। अगर आप नॉर्मल हो तो यहाँ पर नो कर देना, ठीक है दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है detail of previous current diplomatic official passport, यानी कि अगर आपके पास कोई पुराना पासपोर्ट है तो यहाँ पर आप अवेलेबल कर देना। अगर आपने कभी भी पासपोर्ट नहीं बनवाया तो डिटेल नॉट अवेलेबल पर क्लिक कर देना। इसके बाद यहाँ लिखा हुआ है कि क्या आपने इससे पहले कभी पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया है या इशू अप्लाई किया हो, इशू नहीं हुआ हो, तो कभी अप्लाई किया है तो यस कर देना। अगर कभी अप्लाई नहीं किया, पहली बार ही अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पर नो कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर नो और यहाँ पर ऊपर डिटेल नॉट अवेलेबल और यहाँ पर नो करना है आपको, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आपको पहले करना है सेव, उसके बाद करना है नेक्स्ट। हर बार आपको सेव करना होगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट। इसके बाद दोस्तों हम पहुंच जाएंगे इस पेज पर। यहाँ पर आपको बेसिकली बताना है कि आप किसी आप किसी क्राइम वगैरह में तो नहीं इन्वॉल्व हो, या आप पे केस चल रहा हो, या पुलिस कस्टडी में कभी गए हो, ठीक है, मतलब कुछ भी कोई दिक्कत हुई है तो आप उसके आगे यस कर देना। अगर अभी तक कोई भी दिक्कत नहीं है आपके साथ, कभी आपको कोर्ट नहीं जाना पड़ा किसी क्राइम की वजह से, या कभी जेल में नहीं रहना पड़ा, या कोई केस नहीं चल रहा, या कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड आपका नहीं है, कुछ भी नहीं हुआ आज तक, ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पर नो कर देना सिंपली, ठीक है। बिल्कुल सब कुछ ओके है, कोई दिक्कत नहीं हुई, तो यहाँ पर नो कर देना सिंपली। इसके बाद देखिए तीसरे नंबर पर लिखा हुआ है कि क्या आपका कभी पासपोर्ट को रिफ्यूज़ किया गया हो या फिर डिनाई किया गया हो, तो क्योंकि अभी हम पहली बार ही बना रहे हैं पासपोर्ट, तो यहाँ पर हम नो करेंगे। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि if applicant has applied और बीइंग ग्रांटेड फॉरेन सिटीजनशिप, क्या आपके, आपके पास फॉरेन सिटीजनशिप है यानी बाहर की सिटीजनशिप है, बाहर की नागरिकता है, तो है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो कर देंगे। तो मैं इंडिया में ही रहता हूँ, कभी बाहर भी नहीं गया, कोई बाहर से मतलब ही नहीं है, तो मैंने यहाँ नो कर दिया सिंपली, ठीक है। इसके बाद है सिंपली यहाँ पर कि emergency certificate has return to India on emergency, मतलब कभी इंडिया वापस लाया गया हो तो हम कभी बाहर ही नहीं गए, कोई बात नहीं हुई, ठीक है, तो यहाँ पर नो कर देंगे। मतलब दोस्तों यहाँ पर यस सिर्फ उन्हीं को करना है जिनके साथ कुछ हुआ हो, बाहर से यहाँ पर आए हो या लाया गया हो या कभी बाहर गए हो, बाहर की नागरिकता हो, बाहर से यहाँ घूमने आए हो और अब इंडिया का पासपोर्ट चाहते हैं, तो उनको यहाँ पर यस करना होगा पढ़ के आगे, ठीक है। बाकी अगर आप नॉर्मल हो, कभी बाहर नहीं गए, इंडिया के ही बंदे हो, कोई भी दिक्कत नहीं हुई आज तक, तो सब में आप नो कर देना, सिंपली सब में नो कर देना यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद आपको सेव करना है, सेव करना भूलना बिल्कुल मत भूलना, और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए दोस्तों हमारे सामने पासपोर्ट का जो प्रीव्यू है वो आ जाएगा कि किस तरीके से आपका पासपोर्ट आएगा, कहाँ पर क्या लिखा होगा। तो यहाँ पर आप सब कुछ चेक कर लो एक बार कि आपका नाम सही है कि नहीं है, जो स्पेलिंग है वो सही है कि नहीं है, आपका state, pin code, gender, date of birth, सब कुछ आप देख लो, क्योंकि अभी अगर कोई गलती होती है तो अभी आप चेंज कर सकते हो उसको, ठीक है। बाद में पैसे भरने के बाद वो मुश्किल हो जाता है, पर अभी आसान है। सब कुछ आप एक बार चेक कर लो ओके से, ठीक है। अगर सब कुछ ओके है तो आपको सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर जो लिखा हुआ है एप्लीकेंट फ़ोटो और एप्लीकेंट सिग्नेचर, ये जब आएगा, जब आप वेरीफाई करवाने जाओगे, जब आपका पासपोर्ट बन के आएगा तो वहाँ पर आपका ये फ़ोटो और सिग्नेचर लिया जाएगा और वहाँ से आएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना सेल्फ डिक्लेरेशन देना होगा। तो उसके लिए आपको सिंपली पहले डालना है अपना प्रूफ ऑफ बर्थ में आप कौन सा डॉक्यूमेंट देने वाले हो। तो मेरे पास आधार कार्ड है, अगर आपके पास कोई और डॉक्यूमेंट है इनमें से तो उसको आपको सेलेक्ट करना है। दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे वो डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। जब आप वेरीफाई करवाने जाओगे तो वहाँ पर भी आपको ये डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि मैंने यहाँ पर कुछ भी सेलेक्ट कर लिया बस हो गया, आपको ये डॉक्यूमेंट दिखाना भी पड़ेगा, ठीक है। तो सोच समझ के आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करो। इसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस प्रूफ में, सॉरी, जो आपका प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ है उसका प्रूफ भी आपको चाहिए, तो उसका प्रूफ आप यहाँ पर डाल देना। मेरे पास आधार कार्ड है तो मैं आधार कार्ड यहाँ पर डाल रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। तो ये भी आप देख के ही डालना, सोच समझ के डालना अभी।
इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आप पासपोर्ट की तरफ से, जो पासपोर्ट का पोर्टल है उनकी तरफ से एसएमएस चाहते हो समय समय पर, टाइम टू टाइम, तो उसके लिए आप यस करेंगे। तो इसकी आपको फ़ीस देनी पड़ेगी पचास रुपये, जो आपको अभी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो मेरे हिसाब से इसको आप यस ही कर लेना, क्योंकि पचास पचास रुपये में कुछ नहीं जा रहा, पर आपको इम्पोर्टेंट मैसेज आपके फ़ोन पर ही आ जाएंगे, ठीक है। तो यस कर लेना आप। इसके बाद अगर आप चाहते हो कि नहीं भाई मुझे एसएमएस नहीं प्राप्त करने नहीं चाहिए, मुझे पचास रुपये नहीं देने, तो सिंपली आप यहाँ पर नो कर देना। यहाँ लिखा है ना नो, इसके आगे नो कर देना, एक सेकंड, यहाँ पर नो कर देना, ठीक है, पर मैं यस करूँगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ पर डालना है प्लेस, आप कहाँ से इस फॉर्म को भर रहे हो, कहाँ किस जगह से आपका ये फॉर्म भरा जा रहा है, ठीक है। आपका एड्रेस कहीं का भी हो, पर जिस जगह से फॉर्म भरा जा रहा है वो प्लेस आपको यहाँ पर डालना है। इसके बाद डेट अपने आप आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर I agree करना है और सबसे पहले करना है सेव, ठीक है। सेव देखिए हो चुकी है डिटेल हमारी, और नीचे आना है, यहाँ पर हमें सबमिट फॉर्म पे क्लिक करना है। दोस्तों आप चाहो तो सबमिट फॉर्म से पहले प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके देख सकते हो कि आपकी जो डिटेल है वो सही है कि नहीं है। तो जैसे मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ प्रीव्यू पर, तो यहाँ पर पूरी डिटेल आ गई है और आप चाहो तो इसको प्रिंट भी कर सकते हो ताकि आप भविष्य में देख सको कि भाई हाँ मैंने कहाँ पर क्या डाला था, ठीक है। तो इसको प्रिंट दे के आप अपने पास रख लें तो बेहतर रहेगा, ठीक है। इसके बाद हमें यहाँ पर इसे क्लोज कर देना है सिंपली। और अब दोस्तों क्योंकि हमारी सारी डिटेल ओके है, सब कुछ ओके हो गया हमारा, सब कुछ सही है, तो अब हमें यहाँ पर सबमिट फॉर्म पर क्लिक करना होगा लास्ट में। यहाँ देखिए दोस्तों लिखा गया है your application form has been submitted successfully. हमारा जो फॉर्म था वो सबमिट हो चुका है। अब जो हमारा अगला स्टेप है वो है हमारा पेमेंट करना, ठीक है। पेमेंट करना ही हमारा अगला स्टेप है और हमारा लास्ट स्टेप है जो हमें अभी करना होगा, ठीक है। तो पेमेंट करने के लिए आपको simply pay and schedule payment इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि किस मेथड से आप पेमेंट करना चाहते हो। अगर आप एसबीआई चालान यानी कि बैंक में जाकर चालान के थ्रू पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करना। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हो, चाहे यूपीआई से करो, पेटीएम से करो या अपने इंटरनेट बैंकिंग से करो, डेबिट कार्ड से करो, क्रेडिट कार्ड से करो, उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करना। तो मैं ऑनलाइन अपने पेटीएम से पेमेंट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। इसके बाद नेक्स्ट, इसके बाद देखिए लिखा गया है कि अभी तक हमने कोई भी अपॉइंटमेंट नहीं ली है, तो पहले हमें लेनी होगी अपनी अपॉइंटमेंट। अपॉइंटमेंट के लिए आपको सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले लोकेशन सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर दोस्तों जो लोकेशन आएंगी वो उस जगह के आएंगी जहाँ पर जाकर आपको अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि आपके घर के आसपास कौन सा ऑफिस पड़ रहा है। तो मेरे पास है फरीदाबाद का, तो मैं यहाँ फरीदाबाद कर लेता हूँ। यहाँ पर उस ऑफिस का एड्रेस आ जाएगा पूरा कि आपको कहाँ पर जाना होगा, ठीक है दोस्तों। और जो तारीख है यानी कि किस दिन जाना होगा इस एड्रेस पर, तो वो आपको इस लिस्ट में मिल जाएगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि जो एड्रेस है मेरा ये वाला, ये वाला एड्रेस, ये वाला, यहाँ पर मुझे आठ तारीख तीसरे महीने मतलब आठ मार्च को यहाँ पर सीट अवेलेबल होंगी और तब मुझे जाकर अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर डेट के हिसाब से भी देख सकते हो कि कौन सी डेट जल्दी है, कहाँ पर आपका जो वेरिफिकेशन है वो जल्दी हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो ये सब कुछ आप देख लेना अच्छी तरीके से अपने आप। तो ये काम आपको यहाँ पर करना होगा। इसके बाद यहाँ पर सिंपली आपको डालना है कैप्चा कोड, जो कि बहुत सिंपल है। और इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारे जो अपॉइंटमेंट है वो बुक हो चुकी है। और अगर आपको कोई और अपॉइंटमेंट बुक करनी है, यानी कि इसके अलावा दूसरी करनी है, तो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो सेलेक्ट अनदर पे, ठीक है। और जो हमारी अपॉइंटमेंट है जो हमने बुक की है उसकी डेट यहाँ पर आ रही है आठ तीन दो हज़ार बाईस, तो इसको भी आप देख सकते हो। फीस देख लीजिए, नॉर्मल पासपोर्ट है और फीस है इसकी पंद्रह सौ रुपये। अगर आप तत्काल करते तो इसकी फ़ीस तीन हज़ार रुपये होती, अभी आपको पंद्रह सौ ही देने पड़ते और पंद्रह सौ देने पड़ते जब आप ऑफिस में जाते तो। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, simply pay and book appointment पे क्लिक करना है, ओके करना है और आपका जो पेज है वो डायरेक्टली पहुंच जाएगा पेमेंट वाले पेज पर। यहाँ पर क्योंकि मैं करने वाला हूँ पेटीएम के थ्रू, तो अगर आपको फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से किसी से भी करना है तो यहाँ पर सिंपली यूपीआई का जो ऑप्शन आता है यूपीआई करके, इस पर क्लिक करना होगा। अगर आप किसी और मेथड से करना चाहते हो, बैंक वगैरह से, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, तो आप पढ़कर यहाँ पर कर लेना, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर आप किसी भी बैंक के डेबिट कार्ड से कर सकते हो। ऐसा नहीं, कई लोग क्या होते हैं स्टेट बैंक देख के सोचते हैं कि भैया स्टेट बैंक के डेबिट कार्ड से ही होगा, तो स्टेट बैंक खाली यहाँ पर एक प्रो वो है, मतलब सोर्स है, बाकी आप किसी के थ्रू भी कर सकते हो। तो मैं यूपीआई से कर रहा हूँ तो मैं यूपीआई पे क्लिक कर लूँगा, यहाँ क्लिक here पे क्लिक करूँगा।
इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारे डिटेल आ गई है एक बार फिर से, और यहाँ पर हमें क्यूआर कोड या वीपीए के थ्रू किसी के थ्रू भी हम कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं
इसके बाद देखिए दोस्तों हमारी पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है। ऊपर लिखा गया है your transaction status is success. ठीक है, अब हमें यहाँ पर ओके करना है। इसके बाद दोस्तों आपको वापस से होम पेज पर आना होगा, डैशबोर्ड पर, और वापस से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करके अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डाल दीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर व्यू सेव्ड एप्लीकेशन इस पर क्लिक करना है। सबसे ऊपर लिखा हुआ देखिए, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी जो एप्लीकेशन है उसको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट के आगे यहाँ पर आप टिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है व्यू प्रिंट एप्लीकेशन, इस पर आपको क्लिक करना होगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद देखिए आपके सामने एक प्रिंट रिसिप्ट आ जाएगी, आपकी प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट, यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल होगी। ठीक है दोस्तों, अब आपको लास्ट काम करना है अपना, वो है इस रिसिप्ट को प्रिंट करना है। नीचे प्रिंट का ऑप्शन होता है, प्रिंट पर क्लिक करोगे तो आपकी रिसिप्ट प्रिंट हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आपका सारा काम खत्म हो गया। ऑनलाइन का जितना भी काम था आपका सारा काम पूरा हो चुका है। ठीक है, अब आपको कुछ नहीं करना। अब जो स्टेप थ्री है, स्टेप जो थ्री है वो क्या है, वो है ऑफलाइन का। मतलब कि आपको इस रिसिप्ट के साथ अपने डॉक्यूमेंट ले जाने होंगे। डॉक्यूमेंट में क्या, अपना आधार कार्ड, दसवीं की marksheet, PAN card, account number, सब कुछ ले जाना है, प्लस में फ़ोटो भी ले जानी है। इसको ले जाके अपने जो ऑफिस है आपको, दोस्तों जो ऑफिस आपने सेलेक्ट किया था अपॉइंटमेंट के टाइम पे, उस ऑफिस में और जो डेट आपको मिली है उस दिन आपको जाना होगा, उसी टाइम पे जाना होगा और वहाँ पर अपनी वेरिफिकेशन करवानी होगी। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला प्रोसेस है वो भी पूरा हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं लास्ट काम की, वो होगा आपका पुलिस वेरिफिकेशन का। ठीक है, जब आप आपने अपना ऑनलाइन अप्लाई कर दिया, डॉक्यूमेंट वेरीफाई भी करवा लिए वहाँ जाकर ऑफिस में जाकर, ठीक है, अब जो लास्ट काम आएगा वो होगा पुलिस वेरिफिकेशन का। पुलिस आपके एड्रेस को वेरीफाई करेगी। हो सकता है कि आपको थाना जाना पड़े या फिर हो सकता है पुलिस ही आपके पास आ जाए। ठीक है, वैसे मैक्सिमम चांस ये होता है कि आपको थाना जाना पड़ता है, उनकी तरफ से आपको कॉल आती है और आपके अपने आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट प्लस में एक दो पड़ोसी लेके जाने होते हैं उनके पास में। ठीक है दोस्तों।